Hey guys, hi, this is Abhishek, Master Teacher Officer at Vedantu. कैसी चले बच्चों जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरों शेरनियों? आज एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है बिकॉज आपको पता है कि भाई ray diagrams of convex lens बहुत बार आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में पूछा जाता है। ये टॉपिक आपके प्री बोर्ड्स और मिड टर्म्स में काफी सिग्निफिकेंट रोल प्ले करेगा, तो डेफिनेटली मेक श्योर करना कि आप सेशन के एंड तक टिको। और मुझे पता है कि यार रे डायग्राम्स याद रखने में आपको डिफिकल्टी होती है, तो आज मैं आपको ये प्रूव करके दिखाने वाला हूं कि कैसे आप कॉन्वेक्स लेंस का एक भी रे डायग्राम आपको याद करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो please stay tune till the end of the session because आज के सेशन में क्या-क्या हो रहा है मैं आपको क्लियरली बता देता हूं, ठीक है। तो सेशन हम शुरू करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मोटिवेशनल कोट के साथ, और उसके बाद मैं फिर आपको हमारे आज का वीकली शेड्यूल दिखाता हूँ। इस हफ्ते अगर आपसे कोई सेशन मिस हो गई हो तो फिर हमारे पिछले सेशन के जो हमारे होमवर्क, अ, जो हमने दिया था, जिसको बच्चों ने कमेंट्स में जवाब दिया, उन अमेजिंग बच्चों के लिए तालियां मारेंगे, ठीक है। उसके बाद पिछले सेशन जो हमने की थी ray diagram of concave lens, उसके बेस एक छोटा सा, अ, क्विज कर लेते हैं। लेकिन वही बात है कि आज जो सेशन वो लाइव नहीं है, तो डेफिनेटली क्विज मैं चैट में लूंगा, तो चैट में आप लोग स्पैम कर देना, कमेंट्स में मुझे बताना, ठीक है। And then will get into the ray diagram of convex lens, both, uh, simulation भी करेंगे और नॉर्मल तरीके से भी करेंगे, ठीक है। सारे डायग्राम आज बनाएंगे, तो आप लोग नोटबुक और पेन स्केल सब लेकर बैठो मेरे साथ। फिर इस टॉपिक से रिलेटेड सारे एनसीईआरटी के सवाल हम करेंगे जो भी टेक्स्ट बुक में है, और PYQs plus most expected questions जो इस टॉपिक से आ सकते हैं आपको, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करेंगे हम। उसके बाद सेशन के एंड में एक और छोटा सा क्विज कर लेंगे अगर पॉसिबल हुआ तो, ठीक है। तो शुरू करते हैं, फोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आ जाओ भाई साहब। तो ये रहा आज का motivational quote, I never dreamed about success, I worked for it, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट समझना होता है कि भाई आप बस सपने देखोगे, सक्सेस के सपने देखोगे, यहां पहुंचने के, वहां पहुंचने के, वो काफी नहीं होता है। उसके लिए you know जागना होता है, बिस्तर से उठना होता है, मेहनत करनी पड़ती है, तभी वो सपने साकार होते हैं, ठीक है। समझेगा इस बात को। और इसी बात के लिए बच्चों make sure you hit the like button and share the video right now अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, एंड मेक श्योर कि भाई आप सब्सक्राइब भी करें ताकि आपके, अ, आपसे ऐसे अमेजिंग सेशन मिस ना हो जाए, ठीक है। चलो भाई साहब, तो ray diagram of convex lens पे हम पहुंच चुके हैं। ये बहुत लंबा चैप्टर है, ये लाइट आपको पता ही है। इसके बाद हम sign convention, magnification, power, numerical सब करने वाले हैं, तो do not miss out any of this, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं भाई साहब। ये होमवर्क था पिछले सेशन का, जैसे मैंने कहा ray diagram of concave lens का, तो उसमें सबसे पहले जवाब हमें मिला है अरविंद जी से। भाई तालियां हो जाए अरविंद जी से, क्या बात है। रक्षिता जी ने भी सही जवाब दिया है और कह रही है सेशन वाज अमेजिंग सर, और मिड टर्म का सिलेबस भी बताया मुझे रक्षिता जी ने। मैग्नेटिक इफेक्ट्स आ रहा है उनको और ह्यूमन आई और लाइट आ रहा है। ये तो बहुत अजीब है भाई, आपका स्कूल तो बहुत अजीब है। इलेक्ट्रिसिटी कहाँ गया फिर? या तो इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक इफेक्ट्स आना चाहिए था, या तो ह्यूमन आई और लाइट आना चाहिए था। ये इलेक्ट्रिसिटी को स्किप करके मैग्नेटिक इफेक्ट्स कहाँ से बीच में आ गया यार?
स्कूल काफी अजीब है आपका। Yes at infinity is correct, Anmol ji at infinity बहुत बहुत बढ़िया, एंड यस शालू जी बहुत बढ़िया, जय कुमार जी बहुत बढ़िया, क्या बात है, कुमकुम जी बहुत बढ़िया, uh, मजा आ गया देखकर। और रिया जी फैंटास्टिक, और सेशन तो बहुत लाजवाब था, thank you so much Riya ji. ठीक है, इसी बेसिस में आगे बढ़ते हैं, फोड़ते हैं ray diagrams of convex lenses में। ठीक है, उसके पहले छोटा सा मैंने जैसे कहा था, देखते हैं पिछले सेशन का आपको कितना याद है। सवाल पूछूँगा, पाँच सेकंड दूँगा, चैट और कमेंट्स में स्पैम हो जाना चाहिए जवाब। ठीक है, ये रहा पहला सवाल। Which lens is used in peep holes of the door? मतलब भाई वो होता है ना जिसके थ्रू आप देखते हो कि भाई बाहर कौन आया हुआ है, उसमें कौन से लेंस का इस्तेमाल होता है, कॉन्केव, कॉन्वेक्स, बाईफोकल, कांट से। वक्त शुरू होता है इन फाइव, फोर, थ्री, टू, वन, वक्त होता खत्म। अब आगे देखते हैं जवाब क्या होगा। ऑफ कोर्स ये बात है कॉन्केव लेंस, क्योंकि आपको एक वर्चुअल इमेज देखनी है, इरेक्ट इमेज देखनी है, डिमिनिश्ड इमेज देखनी है, जैसे आपको कॉन्वेक्स मिरर में दिखता है। एक छोटे से होल के थ्रू डोर के बाहर होने वाली हर चीज को आपको देखनी है, वरना फिर उस पीप होल का मतलब ही क्या होता है, है ना। Number two, concave lens is also known as converging lens, diverging lens, radial lens, axial lens. Chat में स्पैम करना शुरू करिए। पांच, चार, तीन, दो, एक, हड़प्पा। ठीक है, जवाब क्या होगा? डाइवर्जिंग लेंस होगा, क्योंकि कॉन्केव लेंस एक डाइवर्जिंग लेंस है। आपको पता है कॉन्वेक्स लेंस एक कन्वर्जिंग लेंस है। कॉन्केव लेंस का फोकस भी वर्चुअल बनता है, याद सबको रह जाना चाहिए। आखिरी सवाल आपके लिए, in a concave lens the image formed is on the same side of the lens as the object. क्या ये सही जवाब है, गलत जवाब है, या आप बता नहीं सकते हो? बता नहीं सकते हो बोलोगे तो चप्पल फेंक मारूँगा मैं। तो पांच, चार, तीन, दो, एक, हड़प्पा। तो बोलो तारा रा रा, इसका जवाब बिल्कुल सही है। ये भाई कॉन्केव लेंस में इमेज हमेशा ऑब्जेक्ट के सेम साइड में बनती है, between focus and optical centre, छोटी बनती है, वर्चुअल बनती है, इरेक्ट बनती है, है ना। ये हमने पिछले सेशन में सीख किया था। अगर आपको इसी टॉपिक पे या इसके पहले जो भी टॉपिक था आपका, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्शन, मिरर्स, जो भी टॉपिक था वो, अगर आपको उसमें कोई भी कॉन्सेप्ट में डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, CBSE class 10 latest 2024 का प्लेलिस्ट होगा, उसको खोलिए, उसमें Physics को उठाइए और वीडियो देख डालिए, पूरा डाउट खत्म हो जाएगा। ठीक है, या तो आप ये भी देख सकते हो, उसके नीचे एक और प्लेलिस्ट होगी एफ टी पी इन 90 सेकेंड्स, मतलब 90 सेकेंड्स में हमने वन शॉट्स किए हुए हैं, 90 सेकेंड्स में टॉपिक पे टॉपिक किया हुआ है, मैं 90 सेकेंड में यूट्यूब पे पहली बार किया हमने, तो उसको भी आप देख सकते हो और, अ, 90 सेकेंड्स में पूरा सेशन गो थ्रू कर सकते हो। ठीक है, चलो बल्ले बल्ले से शुरू कर दिया। अब ये समझते कि भाई कॉन्वेक्स लेंस का हमारे इस दुनिया में क्या-क्या इस्तेमाल होता है। एक्सट्रीमली यूजफुल लेंस होता है कॉन्वेक्स लेंस, सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला लेंस होता है कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल ही हमारे सारे कैमरास में, जिस कैमरा के थ्रू मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आपके लैपटॉप पे कैमरास, आपके फोन पे कैमरास, कैमरास के लेंसेज, ये सारे के सारे लेंसेज आपके कॉन्वेक्स लेंस ही होते हैं। मैग्नीफाइंग ग्लास, माइक्रोस्कोप्स, टेलीस्कोप्स, इन सब में कॉन्वेक्स लेंस ही लगा होता है। बहुत लोगों के चश्मों में भी कॉन्वेक्स लेंस लगा होता है। तो convex lens is the most used lens out there guys, by the way, if in case you didn't know that, now you know. But concave lens भी इतना पीछे नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मायोपिया होता है, दूर का दिखाई नहीं देता है, तो बहुत सारे लोग स्पेक्टिकल्स में कॉन्केव लेंस का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाकी सारी चीजों में कॉन्वेक्स लेंस ही सबसे आगे है, ठीक है। तो अब ये बात बनती है कि समझना होता है कि भाई बनाते कैसा ये डायग्राम है ना, चलो देख लेते हैं आज, ठीक है। तो आप यहां पर देखोगे कि मैंने एक टेबल बना दिया है, और जैसा मैंने आपको सेशन की शुरुआत में वादा किया था कि आपको कॉन्वेक्स लेंस के रे डायग्राम्स याद रखने की जरूरत नहीं है, वो मैं आपको प्रूव करके दिखाने वाला हूं कैसे, ठीक है। तो आप बस मेरे साथ सेशन में जुड़े रहिए। अब ये जो टेबल है इसमें आपको दिखेगा इन्फिनिटी, ऑब्जेक्ट पोजीशन में लिख दी है infinity, centre of curvature, focus, focus P, pole. Sir लेकिन लेंस में तो ये सब चीजें होती नहीं है, उसमें टू एफ वन होता है सी के बदले, पी के बदले ऑप्टिकल सेंटर होती है, तो ये क्या है? <clears throat> लग रहा है बिल्कुल सही सोच रहा हूं अगर आप सोच रहे हो तो। तो मेरा बस आपको इतना ही कहना है कि ये टेबल मैंने बनाया हुआ है कॉनकेव मिरर के लिए। किसके लिए? कॉनकेव मिरर के लिए बनाया हुआ है। आप ना just entertain me, just entertain me, मुझे बताओ कि कॉनकेव मिरर के रे डायग्राम्स क्या क्या है, just entertain me for a while, ठीक है। अगर आप ये लेंस के रे डायग्राम्स देख रहे हो तो ऑफकोर्स ही बात है आपने मिरर के रे डायग्राम्स पढ़ ली है, दैट्स द ऑर्डर ना, एनसीईआरटी के हिसाब से आपने पढ़ लिया है। तो आप मुझे बस एंटरटेन करो कि कॉनकेव मिरर के रे डायग्राम क्या है, ठीक है, बाकी मैं बताता हूं आपको, ठीक है बेटा। चलो शुरू करते हैं फिर। आप एक एक करके बोलते जाओ, स्पैम करते जाओ। यहाँ पर आप बताना है कि इस ऑब्जेक्ट पोजीशन के लिए इमेज पोजीशन क्या होता है, और उसके बाद फिर रियल है, इन्वर्टेड है, और साइज क्या है, ठीक है। तो जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होती है तो इमेज कहाँ बनता है कॉनकेव मिरर में? एट फोकस बनती है ना गाइस। आप स्पैम करते जाओ बस, ठीक है, आप स्पैम करते जाओ पूरा। और क्या होता है यहाँ पर भाई, रियल इमेज बनती है, इन्वर्टेड इमेज बनती है, और साइज होता है हाईली डिमिनिश्ड, एचडी बनता है, करेक्ट है। अब ऑब्जेक्ट अगर बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर आ जाए तो कहां पे बनती है इमेज? ये बनती है बिटवीन <clears throat> एफ एंड सी, है ना, between focus and centre of curvature, जहां पे आपका image real, inverted and diminished बनता है, ठीक है, सही है। तीसरा रे डायग्राम क्या था भाई, जब ऑब्जेक्ट सी पे रहती है तो इमेज भी ऑन सी ही बनता है, है ना, इमेज भी ऑन सी ही बनता है, उस वक्त रियल, इन्वर्टेड और सेम साइज इमेज बनती है। और मैंने आपको शॉर्टकट ट्रिक ये भी बताई थी कि भाई सेकंड रे डायग्राम का ऑपोजिट होता है फोर्थ रे डायग्राम, ठीक है। तो between C and F, between F and C यहाँ पर हो गया, यहाँ पर आ जाएगा बिहाइंड सी, ऑपोजिट, है ना, बढ़िया। रियल इन्वर्टेड सेम रहेगा, डिमिनिश्ड का ऑपोजिट क्या होता है, एनलार्ज्ड इमेज, करेक्ट है। मैंने बताया था सेकंड का ऑपोजिट होता है फोर्थ रे डायग्राम। फिर मैंने आपको ये भी सिखाया था कि भाई फिफ्थ रे डायग्राम फर्स्ट का ऑपोजिट होता है, तो यहां पर अट फोकस है, अब ऑब्जेक्ट फोकस पे आ गया, अट इन्फिनिटी यहां पर आ जाएगा ऑपोजिट, ठीक है, ये अगेन सेम रहेगा, रियल इन्वर्टेड, यहां पे हाईली डिमिनिश्ड था, यहां पे हाईली एनलार्ज्ड होगा।
सही सॉर्टेड है, ठीक है भाई साहब। अब हम आ चुके हैं बिटवीन फोकस एंड पोल पे। जब आपका object between focus and pole होता है तो आपका इमेज बनता है बिहाइंड दी मिरर। कहां बनता है? बिहाइंड दी मिरर बनती है। और ये एक लौता केस है जहां पे आपका कॉन्केव मिरर आपको वर्चुअल, इरेक्ट और एनलार्ज्ड इमेज देता है, है ना। तो सबने स्पैम कर देता है चैट में, thank you so much guys, तालियां हो जाए आप लोगों के लिए। तो अगर आपको ये टेबल, ये रे, ये रे डायग्राम्स हमने आपने हमसे सीखे हुए हैं या तो कहीं से भी सीखे हुए हैं तो आपको ये क्लैरिटी मिल गई है, है ना। अब मैं अपना वादा पूरा करता हूं कि कॉन्केव मिरर के रे डायग्राम्स अगर आपको याद हैं तो मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि कॉन्केव मिरर के ray diagrams is equal to convex lens के ray diagram, simple as that. आपको कोई भी चीज एडिशनल पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको कॉन्वेक्स लेंस पढ़ना ही नहीं है कि कॉन्केव मिरर के रे डायग्राम जैसे मैंने कहा is equal to convex lens. Sir कैसे? चलो मैं आपको सिमुलेशन करके दिखाता हूं कि कैसे, ठीक है। आप लोग सब लोग अभी ध्यान फरमाएं यहां पर, क्योंकि अभी हम और फोड़ने वाले हैं, ठीक है। तो just give me a second, मैं आपके लिए सिमुलेशन खोल देता हूं सो that simulation के थ्रू हम सीख सके कि भाई कैसे करना होता है, ठीक है। तो आप लोग देख रहे हो यहाँ पर सिमुलेशन आपके सामने ओपन हो चुकी है, है ना। सिमुलेशन दिख रहा है आपको। यहाँ पर मैंने लेंस रखा हुआ है, ये कॉन्वेक्स लेंस है, इनमें से मैं रेस को निकाल देता हूँ, जाने दो। आपको ये ऑब्जेक्ट दिख रहा होगा, ऑब्जेक्ट दिख रहा है आपको, ऑब्जेक्ट थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ, ऑब्जेक्ट की हाइट बढ़ा देता हूँ। यहाँ पे देखो आप, ऑब्जेक्ट की हाइट मैंने बढ़ा दी, just for you guys to observe it carefully, है ना। अब आप देखो पहला पोजीशन क्या है, जब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होता है, मतलब इंफिनिटी तक मैं ले नहीं जा सकता, दूर ले जा सकता हूं। तो आप देखोगे इमेज कहां पे है, इमेज देखो रियल इन्वर्टेड और बहुत छोटा है, हाईली डिमिनिश्ड है, फोकस के पास है। अगर मैं इसको और दूर ले जाता तो भाई फोकस पे ही बनता इमेज, है ना, बराबर कॉन्केव मिरर के जैसा, लेकिन ये तो कॉन्वेक्स लेंस है। कॉन्वेक्स लेंस पर कॉन्केव मिरर में फिर डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस ये हुआ कि कॉन्केव मिरर में रिफ्लेक्शन होती है, मिरर में रिफ्लेक्शन होता है, कॉन्वेक्स लेंस में लाइट रे आर पार जाती है, रिफ्रैक्शन होता है। That is the difference, that is the only difference. Mirror में होती है रिफ्लेक्शन, यहां पर रिफ्रैक्शन होती है। इमेज पोजीशन और प्रॉपर्टीज में कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अब मैं ऑब्जेक्ट को लेके आ जाऊं बियॉन्ड टू एफ वन, ठीक है। टू एफ वन यहां पर होता है, वहां पे सेंटर ऑफ कर्वेचर। इमेज कहां बननी चाहिए? Between F two and two F two, exactly वहीं, कोई डिफरेंस नहीं है। ऑब्जेक्ट को अगर मैं टू एफ वन पर रख दूं तो इमेज कहां बननी चाहिए? इमेज भी टू एफ टू पे बननी चाहिए। आप देखोगे object distance 40 centimetre, image distance also 40 centimetre. Object की हाइट 21.7, इमेज की हाइट भी 21.7 ऑलमोस्ट, है ना। तो बिल्कुल सही है, इमेज ऑन सी पे है तो ऑब्जेक्ट भी ऑन सी पे ही है, इमेज और ऑब्जेक्ट की साइज सेम सेम है, बराबर। अब आगे बढ़ते हैं, बिटवीन एफ एंड टू एफ के अगर मैं रख दूं ऑब्जेक्ट को तो आपको पता है यहां पर केस हो जाता है सेकेंड रे डायग्राम का opposite, beyond two F two image बनती है, हाईली एनलार्ज्ड, ठीक है। अब मैं अगर फोकस पे रख दूं तो एग्जैक्टली फोकस पे इमेज रख दिया मैंने, तो मेरी इमेज कहाँ बनेगी? इमेज तो भाई स्क्रीन के बाहर चलेगी, इन्फिनिटी पे बन रही है, आप देख सकते हो यहाँ पर। आ, हाँ देखो, ऑब्जेक्ट नहीं, इमेज डिस्टेंस देखो 1300 सेंटीमीटर है, 20.4 सेंटीमीटर आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। इसको मैं थोड़ा सा बराबर रखूंगा ना तो मुझे यहाँ पे इन्फिनिटी दिखाएगा, ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ आप लोग, मैं बराबर रखने की कोशिश करता हूँ। अरे हाँ देखा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जब फोकल लेंथ के बराबर हो गया, जब ऑब्जेक्ट को मैंने फोकल लेंथ पे रखा, इमेज डिस्टेंस देखो इन्फिनिटी पे चले गई, करेक्ट है। और इमेज हाइट भी देखो हाईली एनलार्ज्ड हो गया, इन्फिनाइट सेंटीमीटर हो चुका है, करेक्ट है। अब इसके बाद अगर मैं ऑब्जेक्ट को बिटवीन फोकस और ऑप्टिकल सेंटर लाऊंगा, आपका इमेज जो बनेगा वो बनेगा वर्चुअल इरेक्ट और हाईली एनलार्ज, क्योंकि कोई भी रेस एक दूसरे से इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, कन्वर्ज नहीं कर रहे हैं, उन सबको प्रोजेक्ट बैक करके आपके रेस, अ, बना रहे हैं virtual image. Exactly same as concave mirror हमने प्रूव कर लिया है, बट डरो मत, ये सारे रे डायग्राम्स हम एक एक करके बनाएंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है। लिंक क्लियर हो गया सबको? चलो भाई ये तो पक्का हो गया ना कि अभिषेक सर का वादा बिल्कुल सही था कि ठीक है भाई पढ़ने की जरूरत नहीं है कॉन्वेक्स लेंस, क्योंकि कॉन्केव मिरर के इक्वल है। लेकिन डायग्राम बना लेते हैं हमारे सेफ्टी के लिए, क्या कहते हो, ठीक है। पहला रे जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो हम अज्यूम करते हैं कि रेस सारे के सारे आ रहे हैं पैरेलल, ठीक है। और क्या होगा इसके बाद, ये सारी रेस जो पैरेलल होती है वो फोकस के थ्रू निकलती है। ऐसे ही हमने फोकस ऑब्टेन भी किया था कॉन्वेक्स लेंस का, तो इमेज बनेगी at focus, real, inverted and highly diminished, क्योंकि हमें इमेज दिख भी नहीं रही है, ठीक है, बराबर है, सेम केस। अब आगे बढ़ते हैं, पहला हमने भर दिया, ठीक है, इमेज पोजीशन, बस यहां पर फोकस लेने के बदले बराबर लिखेंगे F2 और कुछ नहीं, ठीक है। दूसरा, जब ऑब्जेक्ट बियॉन्ड 2F1 है क्या होगा, बियॉन्ड 2F1 में मैंने एक रे बनाई, ठीक है, और वो पैरेलल है तो फोकस के थ्रू निकलेगी। दूसरी रे मान लो ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकल रही है, ठीक है, दोनों का इंटरसेक्शन कहां हुआ, दोनों का इंटरसेक्शन हुआ यहां पर बियॉन्ड 2F2, ठीक है, और यहां पर भाई रियल इन्वर्टेड इमेज बनेगी, क्यों, क्योंकि इंटरसेक्शन अपने आप हो रहा है, ठीक है, इंटरसेक्शन अपने आप हो रहा है। और यहां पर आप देखोगे थोड़ी सी मेरी, अ, डिमिनिश, अरे यार ये क्या हो गया, ये तो कुछ गड़बड़ हो गई, ये इसका विड्थ सही नहीं है, इंटरसेक्शन तो यहां पर होना चाहिए था, लाइक हाँ इंटरसेक्शन ऐसे यहां पर होना चाहिए था, 2F2 यहां पर होना चाहिए इंटरसेक्शन, हाँ करेक्ट। मेरे को लगता है कि यहां पर ना शायद मैंने डायग्राम गलत बना दिया, सॉरी गाइस, ठीक है। बिटवीन F2 and 2F2 होना चाहिए, real inverted and diminished image. आगे बढ़ते हैं, अब मान लो कि ऑब्जेक्ट को मैंने 2F1 पर रख दिया तो क्या होगा, अब मैं अच्छे से बनाने की कोशिश करता हूं, ये जाएगी फोकस के थ्रू निकल जाएगी, ठीक है, दूसरी रो ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकलेगी, और यहाँ पे एग्जैक्टली टू एफ टू पे इंटरसेक्शन होगा। ऑब्जेक्ट का साइज इमेज का साइज सेम है तो real inverted and same size rays बन जाता है यहाँ पर, ठीक है। अब आखिरी, आखिरी case between two F one and F one, fourth ray diagram आपका क्या होगा इसमें कि भाई ये रे पैरेलल है, फोकस के थ्रू निकली, ठीक है, दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकली और यहाँ पर जाकर बहुत दूर जाकर यहाँ पर कहीं इंटरसेक्ट कर गई। तो यहाँ पे तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि भाई रियल इन्वर्टेड और एनलार्ज्ड इमेज बन रहा है इसकी तरह बराबर, ठीक है, सेकंड रे डायग्राम का ऑपोजिट। पांचवा ray diagram, when the object is at focus, यहाँ पर ये गया पैरेलल, फोकस के थ्रू निकला, दूसरा रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकला। आपको दिख रहा होगा ये दोनों रेस पैरेलल हैं, तो ये कहाँ जाकर, ये इन्फिनिटी पे जाकर इंटरसेक्ट करेंगी, पैरेलल रेस इन्फिनिटी पे इंटरसेक्ट करती है, तो इमेज बनेगा इन्फिनिटी पे, पहले रे डायग्राम का एग्जैक्टली ऑपोजिट, और इमेज साइज होगा हाईली एनलार्ज। मुझे कैसे पता हाईली एनलार्ज इमेज बन रही है? क्योंकि भाई इतने दूर जाकर इंटरसेक्ट करेगा तो इमेज का साइज तो बहुत ही लंबा होगा ना, बहुत लंबा इमेज साइज बनेगा, ठीक है। अब बात आती है कि what if the object is between F one and O. ये डायग्राम अच्छे से देख लो क्योंकि ये आता है ज्यादा एग्जामिनेशन में। एक रे मैंने बनाया जो पैरेलल जा रही है वो फोकस के थ्रू निकलेगी, दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकलेगी, ठीक है, तीसरी रे मान लो कि मैंने फोकस के थ्रू निकाली है तो वो पैरेलल हो जाएगी, ठीक है। ये तीनों रेज हैं, बराबर है, ये तीनों रेज कन्वर्ज नहीं कर रहे हैं तो रियल इन्वर्टेड इमेज तो नहीं बनेगा। इन सारे रेज को अगर मैं प्रोजेक्ट बैक करूं, है ना, सारे के सारे रेज को अगर मैं प्रोजेक्ट बैक करूं तो मेरा इंटरसेक्शन यहां पर होता है, ये बना मेरा virtual erect and enlarged image, ठीक है, बन गया हमारा वर्चुअल इरेक्ट एंड एनलार्ज्ड इमेज। बढ़िया, तो बोलो बल्ले बल्ले, हो चुका है आपका छह रे डायग्राम, बना भी लिया हमने, डायग्राम भी कंप्लीटेड है। Let's move on forward for PYQs, ठीक है बेटा। अगर अच्छा लग गया हो तो hit the like button right now, अगर एकदम इजी हो गया आपके लिए, I am hoping कि हो गया है, and share this video to all your friends, Telegram groups and you know WhatsApp groups. And now we gonna do the PYQs of this topic, और हम हर टॉपिक के लिए कर रहे हैं। तो अगर आपका उमंग के सेशंस मिस आउट हो गए हैं तो हमारा ये जो सीरीज है उमंग 5.0, इसके हर सेशन को देखेगा, उसमें हम एनसीईआरटी के सवाल भी, पीवाईक्यूज भी, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस वो भी कर रहे हैं। चेक इट अप, आपका सारा बेसिक क्लियर हो जाएगा और उससे रिलेटेड सारे सवाल भी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो what you need to do right now is just go forward and check out the playlist in the description. आगे बढ़ते हैं फॉर पीवाईक्यूज। 2012 का सवाल है ये। To construct a ray diagram, we use two light rays which are so chosen that it is easy to know their directions after refraction from the lens. हाँ, तीन स्टैंडर्ड इंसिडेंट रेस है, एक पैरेलल रे जो फोकस के थ्रू निकलती है, दूसरा फोकस के थ्रू निकलने वाली रे पैरेलल हो जाती है, तीसरा ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू अनडिविएटेड जाती है, है ना। List these two rays and state the path of these rays after refraction. Use these two rays to locate the image of an object placed between F and 2F of a convex lens. ठीक है, तो सिंपल होगी भाई, कॉन्वेक्स लेंस है, आपको F1 और 2F1 के बीच में एक ऑब्जेक्ट रखा गया है, उसका इमेज बनाकर दिखाना है with the help of these two rays. आप तीनों यूज कर लो, कोई इशू नहीं है। पहली रे सेंटर पे एक लाइन मार देना, हमेशा इजी होगा आपके लिए, F2 से निकलेगा। दूसरा रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू निकलेगा, है ना। तीसरा रे भी बनाना है आपको, निकाल दो, देखो एफ वन के थ्रू जाएगा और ये बन गया आपका इमेज, ठीक है। बराबर तीनों रेस का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पहला रे, दूसरा रे, तीसरा रे, डन। तो ये आता है आपको तीन मार्क्स के लिए, हर एक रे के लिए एक एक मार्क मिल जाता है। ये आ गया 2017 का सवाल। Draw ray diagram to show the formation of three times magnified real image, three times magnified real image, virtual image of an object by a converging lens. ठीक है, आपको ऐसा बनाया जाना है जहां पर भाई रियल इमेज बनती है थ्री टाइम्स मैग्नीफाइड और virtual image three times magnified. Virtual image तो एक ही केस होता है आपकी कॉन्वेक्स लेंस में, लेकिन जब थ्री टाइम्स मैग्नीफाइड इमेज की बात आती है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि दो जगहों पर मैग्नीफाइड इमेज बनती है। वंस जब आपका object between F and C होता है, एफ एंड टू एफ होता है, तब भी मैग्नीफाइड इमेज बनती है। दूसरा, जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होता है तब भी मैग्नीफाइड इमेज बनती है, हाईली एनलार्ज्ड इमेज बनता है तब। तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर यहाँ पर बनाना कौन सा है। देखो हमेशा याद रखना कि जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होती है तो हाईली एनलार्ज्ड इमेज बनता है इंफिनिटी पे, ठीक है, उसका कोई इस्तेमाल नहीं है हमारा। तो three times magnified image is not highly enlarged image, three times magnified is between when the object is between F one and two F, F one and two F one, ठीक है। तो आपको ये वाला डायग्राम बनाना है which is basically your fourth ray diagram and this is your sixth ray diagram, ठीक है। Sixth ray diagram extremely important along with third ray diagram. हो गया क्विज टाइम, चलो अब सवाल कर लेते हैं, ठीक है। अब ये मेंटी क्विज वाले सारे के सारे ये जो क्विज मैं करवाने वाला हूँ ये एमसीक्यूज हैं जो आपको सेक्शन ए में आ सकते हैं, ठीक है बेटा। तो मेरे ख्याल से दो या तीन सवाल है, रेडी हो जाओ। मैं सवाल पढ़ूंगा, पांच सेकंड दूंगा, स्पैम हो जाना चाहिए चैट में, ठीक है बेटा। चलो पहला सवाल आपके सामने। A student uses a device X, ये डिवाइस X है, to obtain focus, to obtain और focus the image of a well illuminated distant V equal to building on a screen S, ठीक है। Select the correct statement about the device X. Device X is a concave lens of focal length 8 centimeter. Device is a convex mirror of focal length 8 centimeter. Device is a convex lens of 4 centimeter. Device is a convex lens of 8 centimeter focal length. बताइए क्या जवाब है बेटा? पांच, चार, तीन, दो, एक। एडिशनल टाइम की जरूरत ही नहीं है भाई, ये डेफिनेटली कॉन्वेक्स लेंस है क्योंकि लाइट रे कन्वर्ज हो रही है। मिरर तो नहीं होता, मिरर होता है तो रिफ्लेक्ट होता है, यहाँ पे रिफ्रैक्शन हो रहा है, और कहाँ जहां पर भाई कन्वर्ज होकर फोकल पॉइंट मिलती है वो फोकल लेंथ बन जाता है। तो आठ सेंटीमीटर फोकस आपको दे दिया है, तो this is a convex lens of focal length eight centimetre. D is the correct answer. हो जाए तालियां। आगे बढ़ते हैं question number two. An object is placed between F and O of a convex lens, the image formed is. अगर ऑब्जेक्ट को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा जाए तो इमेज कैसे बनती है? Real inverted magnified, virtual erect and magnified, virtual erect and diminished, virtual inverted and magnified. ये मैंने बताया हुआ है आपको, मिरर के लिए भी लेंस के लिए भी एक ही चीज है। एंग्री बर्ड वाला समझ लेना है। एंग्री बर्ड में क्या होता है, एंग्री बर्ड गेम आपने खेला होगा तो, तो आप भाई एंग्री बर्ड को खींचते हो, फिर क्या होता है, करिए बोल के एंग्री बर्ड उड़ता है, और जब टकराता है तो क्या होता है? पुचक, है ना। <laughs> We virtual erect and enlarged, हमेशा आपका image virtual erect and enlarged होगा, कॉन्केव मिरर के केस में भी, कॉन्वेक्स लेंस के केस में भी। So virtual erect and enlarged option B है, याद रखिएगा, ठीक है। चलो भाई, हो चुका है आपका आज का session. Thank you so much for watching this video. इसका जवाब आपको होमवर्क में देना ताकि नेक्स्ट सेशन जो हम करने वाले हैं साइन कन्वेंशन ऑफ लेंसेज में आपका नाम आ सके, ठीक है। कमेंट्स में ये जवाब देने देना होमवर्क का, मुझे बताना कि आपका सेशन आपको कैसा लगा, और रेडी हो जाना नेक्स्ट वीक के लिए, क्योंकि नेक्स्ट वीक हम करने वाले हैं एक स्पेशल सीरीज आप लोगों के लिए मिड टर्म्स में फोड़ने के लिए। तो बताना, गेस करके बताना कि वो कौन सी सीरीज होगी, ठीक है। हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। इस पूरे सेशन का टेलीग्राम, अ, अ, क्या कहते हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएगा along with what I have written in the Telegram, uh, group. Telegram group का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ I would like to also tell you about this ninth and tenth physics का हमने एक सेपरेट चैनल खोला है, जैसे हमने बाकी सब्जेक्ट्स का भी खोला हुआ है। सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है। आप करना क्या, आपको जाना है और अब ज्वाइन कर लेना है। वीडियोस देखने के बाद ज्वाइन करो आप। आप वीडियोस देखो, उसमें मैं पूरा Physics कंप्लीट कर रहा हूँ नाइन्थ एंड टेंथ का in the most innovative way possible, तो चेक इट अप, बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लेना वहां पर भी, यहाँ पर भी, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट सेशन में। Until this, Abhishek signing off. Enjoy your life, stay home, stay safe and stay strong, and I will catch you guys in next one. Peace.